हाई गाईज कैसे हो सभी टोड़े वी लर्न तो इवेरी इंपोर्टेंट एडवांस इंग्लिस स्टेक्चर इन दिस वीडियो सो फ्रेंट्स विदाउट एनी फॉर्द डिले लाट्स को एंड स्टार्ट वीडियो हाई फ्रेंट्स आम बबली कविया और फ्रेंट्स चलो देखते हैं कि पहला हमारा एडवांस इंग्लिस स्टेक्चर कौन सा है फ्रेंट्स यू कें से पहला हमारा एडवांस इंग्लिस स्टेक्चर वो है बुरा मानना, बुरा मानने को इंगलिश में बोलते हैं get often day क्या बोलते हैं get often day देखिए फ्रेंट्स, एक्जम्पल देखते है वह हमेशा बुरा मान जाती है वह हमेशा बुरा मान जाती है तो इंगलिश में कैसे बोलेंगे see always gets often day see always gets often day अगला एक्जम्पल है आप बुरा क्यों मान रहे हो तो वाई आर यू गेटिंग ओफन दे तुम बुरा मान गए हो क्या तुम बुरा मान गए हो क्या तो अगला है हमारा इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है तो वाट इस देर तो गेट ओफन दे अगला है हमारा बुरा ना मान गए होली है don't get offended it's holy अगला है फ्रेंट्स उम्र का लिहाज करना उम्र का लिहाज करना इसको इंगलिश में बॉलते हैं act once age act once age बॉले तो उम्र का लिहाज करना फ्रेंट्स कभी का बार ऐसा होता है कि कोई अपन से age में बहुत बड़े होते हैं और बचकानी हरकते करते हैं तो अपन बोलते हैं कम से कम अपनी उम्र का लिहाज करो इसको इंगलिश में बॉलते हैं act once age और फ्रेंट्स यहां पर आप once की जगह कुछ पर एड़ कर सकते हो जैसे कि तुम्हारी उम्र का लिहाज करो तो यौर मेरी उम्र का लिहाज करो तो माई हो जाएगा friends चलो example देखते हैं ठीक है कम से कम अपनी उम्र का लिहाज तो करो कम से कम अपनी उम्र का लिहाज तो करो तो देखो friends मैंने यहाँ पर once की जगा your age add कर दिया जैसे at least act your age at least act your age कम से कम अपनी उम्र का लिहाज तो करो ठीक है अगला हमारा आपको अपनी उम्र का लिहाज करना चाहिए तो you should act your ass अगले friends वहें तो अपनी उम्र का लिहाज भी नहीं करती तो she doesn't even act her ass So friends I hope कि आज की आपको यह वीडियो पसंद आई हो And friends ज्यादा से ज्यादा यह sentences वगेरा है मैं आपको बतारी हूँगे Daily life में यूज करने की कोसिस कीजिगा Friends मिलते हैं मेरे next वीडियो की साथ तब तक बाई